नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, इस शिवरात्रि पर बनेंगे ये शुभ योग, इन दो राशियों का होगा भाग्योदय, इन्हें रहना होगा अलर्ट। आइए जानते हैं इसी बारे में। जी हाँ, महाशिवरात्रि है इस बार 14 फरवरी 2018 को। इस संबंध में पंचांग भेद भी है। कुछ क्षेत्रों में 13 फरवरी ये पर्व मनाया जाएगा। शिव पुराण के अनुसार इस दिन भगवान शिवलिंग रूप में पहली बार प्रकट हुए थे। इसके अलावा ऐसी भी मान्यताएं हैं कि इस तिथि पर शिव जी का विवाह हुआ था। यहाँ जानिए महाशिवरात्रि पर कौन-कौन से शुभ योग बन रहे हैं और सभी राशियों के खास उपाय। जी हाँ, उज्जैन के ज्योतिषाचार्य पंडित मनीष शर्मा के अनुसार इस बार शिवरात्रि पर श्रवण नक्षत्र रहेगा, जिसका स्वामी चंद्र है। चंद्रमा मकर राशि है, चंद्रमा मकर राशि में है और ये शनि की राशि है। सूर्य भी शनि की राशि कुंभ में रहेगा। मंगल स्वराशि यानी कि वृश्चिक राशि में रहेगा। यह योग सभी के लिए अच्छा रहने वाला है। खासतौर पर मकर कर्क वालों के लिए भाग्योदय का समय रहेगा। धनु मिथुन के लिए चिंताएं बढ़ सकती हैं। शेष राशियों के समय सामान्य रहेगा। मेष, शिवरात्रि को कच्चा दूध एवं दही से शिवलिंग को स्नान कराएं एवं धतूरा अर्पण करें, कपूर से आरती करें। वृषभ, शिवलिंग को ईख के रस से स्नान करवाकर मोगरे का इत्र लगाकर भोग लगाएं और आरती करें। मिथुन, शिवरात्रि पर शिवलिंग अगर स्फटिक का हो तो श्रेष्ठ रहेगा। लाल गुलाल, कुमकुम, चंदन, इत्र से अभिषेक करें। आंकड़े के फूल अर्पित करें। मीठा भोग अर्पण करते रहें और आरती करें। कर्क राशि, शिवरात्रि पर अष्टगंध चंदन से अभिषेक करें। आटे से बनी हुई रोटी का भोग लगा करके पूजा आरती करें। सिंह राशि, फलों के रस और शक्कर की चाशनी से अभिषेक करें। आंकड़े के फूल अर्पण करके मीठा भोग लगाएं। कन्या, धतूरा, भांग, आंकड़े के फूल चढ़ाएं। बिल्व पत्र पर रखकर नैवेद्य अर्पित करें। कपूर मिले हुए जल से अभिषेक कराएं, लाभ होगा। तुला राशि, फूलों के जल से शिवलिंग को स्नान कराएं। बिल्व, मोगरा, गुलाब, चावल, चंदन चढ़ाएं, आरती करें। वृश्चिक राशि, शुद्ध जल से स्नान शिवलिंग को कराएं। शहद, घी से स्नान कराने के बाद पुनः जल से स्नान कराएं और पूजा करके आरती करें। धनु, चावल से श्रृंगार करें, सूखे मेवे का भोग लगाएं, बिल्व पत्र, गुलाब इत्यादि से श्रृंगार करके पूजन के पश्चात आरती करें। मकर राशि, गेहूं से शिवलिंग को ढककर विधिवत पूजन करें। इसके बाद उस गेहूं को गरीबों में दान करें। कुंभ, सफ़ेद काले तिलों को मिला करके किसी ऐसे शिवलिंग पर चढ़ाएं जो एकांत में हो। जल चढ़ाकर शिवलिंग को दोनों हाथों से रगड़ें और आरती करें। जी हाँ, मीन राशि, रात्रि में पीपल के नीचे बैठकर शिवलिंग का पूजन करें। ओम नमः शिवाय का 35 बार उच्चारण करके बिल्व पत्र पर चढ़ाएं और आरती करें। इससे आपको फायदा होगा। यानी कि आप देखेंगे कि ऐसे करते हैं इन राशियों वाले लोग शिव जी की पूजा शिवरात्रि को, इस महाशिवरात्रि को, तो उनको बहुत लाभ होगा। ये थे आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।